जम्मू-कश्मीर के पहाड़ों में बर्फबारी शुरू हो गई है। गुरेज घाटी और पर्यटन स्थल गुलमर्ग के ऊपरी इलाकों में भारी बर्फबारी का ताजा दौर जारी है। बर्फबारी का लुत्फ उठाने के लिए पर्यटक जम्मू-कश्मीर पहुँच रहे हैं। देखिए तस्वीरें भी आपको दिखा रही हैं। गुलमर्ग के ऊपरी इलाकों में बर्फबारी हो रही है और ऐसे में इस सुंदर दृश्य का आनंद लेने के लिए जो पर्यटक हैं वो भी लगातार जम्मू-कश्मीर पहुँच रही हैं। पर्यटक इस बर्फबारी का आनंद लेने के लिए लगातार जम्मू-कश्मीर का दौरा करते हुए नजर आ रहे हैं और ऐसे में बर्फबारी का दौर भी जम्मू-कश्मीर में शुरू हो चुका है। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं किस तरीके से बर्फ की चादर से पूरा जम्मू-कश्मीर जो है वो ढका हुआ नजर आ रहा है। और ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं गुलमर्ग के ऊपरी इलाकों की, जहां पर बर्फबारी का दौर जारी है। पर्यटक भी इस बर्फबारी का आनंद उठाने के लिए, अपनी छुट्टियां मनाने के लिए यहाँ पर पहुंच रही हैं। एक सुंदर दृश्य कहीं ना कहीं जम्मू-कश्मीर में देखने को मिल रहा है। जब से विंटर शुरू हुए हैं तब से लेकर अब तक लगातार बर्फबारी का दौर गुलमर्ग में शुरू हो चुका है और गुरेज घाटी में भी भारी बर्फबारी देखने को मिल रही है। और इसी बर्फबारी को देखने के लिए, इस बर्फबारी का आनंद लेने के लिए, दृश्य देखने के लिए जो पर्यटक हैं वो अलग-अलग राज्यों से यहाँ पर पहुंच रहे हैं। और चलिए हमारे साथ हमारे संवाददाता अजहर हुसैन जुड़ चुके हैं लाइव, उनका रुख करते हैं। अजहर, देखिए तस्वीरें देख रहे हैं गुलमर्ग की और घाटी की तस्वीरें, जहां पर लगातार बर्फबारी का दौर जारी है। ऐसे में पर्यटकों की संख्या में कितना इजाफा हुआ?
देखिए, पूरे शानदार तस्वीरें जिस तरीके से हम दिखा रहे हैं दर्शकों को, पूरे शानदार जो है दृश्य दिखा रहे हैं।
जी।
लेकिन कहीं ना कहीं जब हम वेड वेदर डिपार्टमेंट की ओर से जिस तरीके से उन्होंने कहा, प्रिडिक्ट किया था कि वेस्टर्न डिस्टर्ब के चलते हुए जो 24 और 25 यानी आज और कल जो है हैवी स्नोफॉल हो सकती है नॉर्थ कश्मीर के बांडीपुरा इलाके में और इसी तरीके से गुलमर्ग के अपर क्षेत्र में।
हम्म।
तो वही प्रिडिक्ट उसी को लेके जो है जो हम देख रहे हैं कि नॉर्थ कश्मीर के गुरेज वैली में जो है जम के बर्फबारी हो रही है और अभी भी रुक रुक के वहाँ पे बर्फबारी हो रही है। और इसी तरीके से अगर हम गुलमर्ग जो जो टूरिस्ट स्पॉट है वहाँ के अपर रीचेस में, गंडोला के अपर क्षेत्र में वहाँ पे भी बर्फबारी हो रही है। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से वेदर डिपार्टमेंट ने कहा था कि 24 और 25 जो है बर्फबारी होगी और इसी के चलते जो है अप टू 25 के बाद में अगर हम इसी नवंबर के पूरे महीने तक जो है ड्राई स्पेल चलेगा और उसके बाद में फर्स्ट दिसंबर और सेकंड दिसंबर को जो है एक और स्पेल आने वाला है जिसके पेश नज़र जो है हैवी स्नोफॉल हो सकती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर हम आज की स्नोफॉल की बात करें, नॉर्थ कश्मीर के सिंथन टॉप जो पर्यटक स्थल है वहां पे भी बर्फबारी हुई है। लेकिन इसके बाद में अगर हम प्रशासन की ओर से बात करें, क्योंकि यहाँ पे वादी कश्मीर के मैदानी इलाके में अभी जो है ड्राई स्पेल चल रहा है और इसके पेश नज़र जो एडमिनिस्ट्रेशन ने पहले ही अपर रीचेस में जो है राशन डंप करके रखा है और उसके बाद में जो स्थानीय लोगों हैं, लोग लोग हैं, उन्होंने भी सर्दियों की तैयारी जो है जमकर कर रखी है।
हम्म।
इस इस हवाले से उन्होंने ऑलरेडी जो कोटा है वो डंप करके रखा है क्योंकि सर्दियां आने वाली है। और जिस तरीके से वेदर डिपार्टमेंट का भी मानना है, उनका भी मानना है कि इस साल जो सर्दी है वो जम के पड़ने वाली है, क्योंकि इस साल जो है जो जब हमने देखा कि मौसम गर्मियों में काफ़ी मौसम जो है काफ़ी गर्म पाया गया, पर्टिकुलरली वादी में, तो रिकॉर्ड तोड़ जो गर्मी है वो इस बार पड़ी।
हम्म।
तो इसके पेश नज़र जो इस बार आशंका लगाई जा रही है कि सर्दियों के पेश नज़र इस बार घाटी में बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ने वाली है। लेकिन इसके पेश नज़र जो एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो तैयार दिखाई दे रही है। हर एक अपर रीचेस में जो है कंट्रोल रूम तैनात किए गए हैं और मैन और मशीनरी उनको भी रेडी रखा गया है। अपर रीचेस में ऑलरेडी जिस तरीके से मैंने पहले ही बताया कि राशन को डंप करके रखा है और उसके बाद में जो मशीनरी है, जो स्नो कटर मशीन है, उनको भी अलर्ट मोड पे रखा गया है। तो कहीं ना कहीं वादी कश्मीर में जो एक सुहाना मौसम है वो देखने को मिलेगा। अगर हम पर्यटक स्थल की बात करें, गुलमर्ग की बात करें, पहलगाम की बात करें, वहां पे भी जो है टूरिस्ट की आमद पड़ी है, वो भी बर्फबारी देखने को।
अजहर, साथ ही साथ क्योंकि देखिए भारी बर्फबारी का दौर जो है वो शुरू हो चुका है और ऐसे में अगर रास्तों पर भारी बर्फबारी देखी जाती है, रास्ते अवरुद्ध भी हो जाते हैं, तो उसके लिए कोई इंतजाम किए गए हैं? क्योंकि देखिए इससे पर्यटकों को काफी दिक्कतें हो सकती हैं।
देखिए, जिस तरीके से मैंने पहले ही कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन की ओर से जितने भी राब्ते सड़क है, जिस तरीके से एन एच फोर्टी फोर अक्सर हम देख रहे थे सुर्खियों में रहता था, श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा उसको अक्सर व बेशतर हम सुर्खियों में देखते थे क्योंकि हैवी स्नोफॉल के चलते वो रोड अक्सर ही बंद रहता था।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बार जो है उसके, उसकी जो कंस्ट्रक्शन चल रही है उसके पेश नज़र जो है उसको काफ़ी सारी जगहों पर मरम्मत किया गया है और वो भी तैयार किया गया है। और इसके साथ में जिस तरीके से प्रशासन ने ऐलान भी कर दिया है कि वंदे भारत ट्रेन जो है इस बार जो है सौगात के तौर पे जो कश्मीर से दिल्ली चलाई जाएगी वो भी इस नए साल के आगाज से ही वो चलाई जाएगी। तो कहीं ना कहीं जो पर्यटक स्थल की इस बार हम आशंका लगाए लगा रहे हैं कि रिकॉर्ड तौर वो पर्यटक स्थल जो है वो आ जाएंगे।
जी। हम्म।
जिस तरीके से आप गर्मियों में भी देखेंगे, दे, देखा देखा कि काफ़ी सारे जो टूरिस्ट है वो कश्मीर वारिद हो गए।
हम्म।
और जिस तरीके से एदाद शुमार यानी रेशो देखे हम, कुल जो वादी कश्मीर में जो पर्यटक स्थल आए थे वहाँ पे दिन में तकरीबन चार से पाँच हज़ार जो सैलानी है वो वारिद कश्मीर हो रहे थे। तो कहीं ना कहीं ये एक आहार भी बन के आ रहा है। अगर हम किसानों की बात करें, किसानों की इस मौसम के हवाले से बात करें, क्योंकि हार्वेस्टिंग का सीज़न अभी ख़त्म होने वाला है, क्योंकि एप्पल वगैरह वो सब जो है उनको डाउन कर दिया गया है, लेकिन कहीं ना कहीं ये मौसम भी उनके लिए किसी आहार से कम नहीं है, क्योंकि किसानों में भी इस मौसम के हवाले से खुशी की लहर दौड़ गई है, क्योंकि यही मौसम जो है, यही बर्फबारी जो होती, होती है, इनका ही ग्लेशियर बनता है और इस ग्लेशियर के पानी से ही पूरे साल जो है इस वादी कश्मीर के बगीचों में या किसी और जो फसल में है वो काम आ जाता है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है सर, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी को विस्तार से साझा करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।